हेलो एवरीवन वेलकम तो सैफ सार उनलाइन क्लासस आइम यूर इंस्ट्रक्टर सैफ खान गोंग तीच यू वाव तो यूज एंड्रोइड मुबाइल फोन फोर पाइफन प्रोग्राम्स इसके लिए आपको पाइड्रोइड आप डाउनलोड करनी पड़ेगी अपने मुबाइल फोन पर जो कि मैंने डाउनलोड कर लिए आप देख सकते हैं यूट्रोइड पाइड्रोइड पीवाई 3 का एक आइकन है आपको इसके लिए प्ले स्टोर पर जाना होगा और यहां पर आपको लिखना पड़ेगा पाइड्रोइड 3 पाइड्रोइड 3 आप देख सकते हैं सेकेंड आप्शन पे आ रहा है पाइडरी 3 आईडी फोर पाइ इकन यह आपके प्रोग्राम को रन करने के लिए व्यूज़ होता है यह जो थ्री बटन्स हैं यह इसके मेन्यूज हैं जिसमें आप जाकर के शेल मोड में काम कर सकते हैं टर्मिनल पे जाकर के बहुत आसान है यहाँ पर आप सिर्फ लिख दीजिए पाइथन पी वाई टी एचो एन और एंटर मार दीजिए बस यहाँ पाइथन में चले गए अब आप कुछ भी यहाँ लिखते हैं X is equal to 20 enter X so it works like that I am not working in on this particular thing हम वापस आते हैं और अब हम बाकी बटन्स की बात करते हैं new यह बता रहा है कि आपकी फाइल का भी कोई नाम नहीं है by default में जब आप किसी फाइल पर काम करते हैं तो उसका नाम new होता है दूसरी चीज़ यह है कि इसमें एक icon आपको दिख रहा होगा यह folder type का आप क्लिक करेंगे तो यह menus आएंगे menu display होगा जिसमें new open safe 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 as close और recent files आ रहा हैं आप किसी file को create करना चाते हैं हम new कर दिज़ेए आप पुरानी file open करना चाते हैं आप open पर जा सकते हैं अब हम इसके सारे important buttons को discuss कर चुके हैं ये undo redo का option है search go to line ये इतना important नहीं है अब हम शुरू करते हैं कि इसमें एक चोटा सा program कैसे बनाना है हमने यहाँ पर एक print लिखना है हम यहाँ पर एक print लिख रहे है और हम उसमें लिख रहे हैं hello और हम उसे run कर रहे है हमारा message run हो गया यह यह है program चलाने का simple तरीका सवाल ही आएगा कि अरे भाई मुझे तो इसको save करना है l is equal to let's say हमने इसको 5 दे दिया और suppose b हमने इसको कोई और number दे दिया 7 दे दिया और हम चाहते हैं यहाँ पर हम इसका area प्रिंट करें अगर यह length और breath है तो तो हमने यहाँ पर लिखा area equal to और बाद में जाके कॉमा लगाया और यहाँ पर सीधे value देंगे elastic b और bracket close parenthesis close more correctly यह हो गया बस अब एक बहुत लरी important बात है message हमेशे quotes में होना चाहिए और कॉमा उसके बाद होगा a comma is separated between two messages or among the messages so this is so you can see this one this is the way you can run your program the second thing is just save कैसे करना है इसको save करने के लिए आप इस folder पर click कीजिए यह save option पूच रहा है यह हमेशे अच्छा होता है कि आप एक folder create कर लें अब मैं एक बार फिर से बताता हूं folder कैसे create करना है यह new folder आ रहा है button अब इस पर click कीजिए एक folder create कीजिए और चाहिए इसमें और चीज़ है जैसे ही आप folder create करेंगे आप उस folder के अंदर होंगे जैसे टेस्ट python मैंने लिख दिया है आपर यह मेरे folder का नाम है टेस्ट python तो जैसे ही मैंसे create करूँगा मैं उस folder के अंदर ही चला जाओंगा यह windows की तरह नहीं है कि folder create करो फिर उसमें double click करके अंदर जाओ जैसा नहीं है हम already test python के अंदर है अगर आप देखें arrow के पास में लिखा हुआ testp dot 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 यह हम test python के अंदर है बस हम अपनी file create करनी है हम किस file से किस नाम से इस file को save करना चाहते है हम select folder पे click करेंगे पिर से एक बार बता रहा हूँ अगर अपनी file को save करना अप select folder पे click कीजिए यहां पर यह file का नाम दे रहा है let's see area है मैंने इसको area के नाम से save किया area 1 save कर देता हूँ यह file save हो गए area 1 के नाम से dot py python का extension dot py वो default है इस तरह है आप इस file को save कर सकते हैं hope you you understand the video और आपको समझ में आया होगा अगर कुछ समझ में नहीं आया तो कमेंट दे सकते हैं I will try to respond to your comments thank you have a good day bye